नमस्कार दोस्तों, Knowledge On Track में आपका स्वागत है। आज हम लोग coupling के बारे में देखेंगे कि कितने टाइप का coupling यूज होता है, और हम लोग उसका फिर एडवांटेज देखेंगे, डिसएडवांटेज देखेंगे, और फिर हम लोग चलेंगे फील्ड में और इसका जो है प्रैक्टिकल भी देखेंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। जो सबसे पहला टाइप हम लोग देखने वाले हैं वो है मेरा Screw coupling, ठीक है। तो Screw coupling में क्या होता है, जो आपका स्क्रू यूज होता है, देखिए यहाँ पे एक स्क्रू यूज हुआ है और साइड बफर रहता है, ठीक है। इधर साइड एक, एक बफर रहेगा और एक साइड एक इधर एक बफर रहेगा, ठीक है। दोनों कोच में रहता है, इधर वाला भी जो कोच है उसमें भी रहेगा, इधर वाला जो कोच है उसमें भी रहेगा, ठीक है। और यहाँ बीच में जो है Screw coupling, यहाँ पे मेरा बीच में जो है यहाँ पे Screw coupling लगा हुआ रहेगा, ठीक है। तो Screw coupling से हम लोग यूज, इस दोनों कोच को हम लोग कनेक्ट करते हैं। और ये जो यूज होता है ये आपका आईसीएफ कोच में यूज होता है, ठीक है। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है मेरा उसमें यूज होता है, ठीक है। तो ये हो गया मेरा Screw coupling. अब हम लोग देखते हैं, जैसे देखिए यहाँ पे Screw coupling है मेरा, तो Screw coupling में यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे Screw coupling लगा हुआ है और ये दोनों बफर है मेरा, ठीक है। साइड बफर इसको बोलते हैं। यहाँ पे एक साइड इधर होगा, इधर होगा, लेकिन इसका कुछ डिसएडवांटेज है, ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है, जैसे देखिए यहाँ पे ये जो coupling है ना, इसका coupling का हॉलिंग कैपेसिटी कम होता है, ठीक है। आप इसमें ज़्यादा कोच अटैच नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट जो आपका इसका डिसएडवांटेज है वो आपका होगा, जैसे अगर हमको इसको कपल करना है तो उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको जो है शंटिंग स्टाफ या जो coupling आपका कैरेज स्टाफ है वो इसको कपल करेगा, है ना। अब इसको कपल करने के लिए आपको इसमें इसको टाइम ज़्यादा लगेगा, फिर अगर इसको अनकपल करना होगा तो इसको उठाना पड़ेगा, मेहनत ज़्यादा लगेगा, इसमें ज़्यादा स्टाफ का ज़रूरत पड़ता है इसमें, ठीक है। उसके बाद आपका इसका स्ट्रेंथ भी उतना ज़्यादा नहीं होता है। और एक और जो इसमें डिसएडवांटेज है वो क्या है ना कि इसका जो बफर होता है ये साइड में बफर होता है, तो चलते चलते जब ट्रेन चल रही है तो अगर कभी ऐसा केस आता है कि ये जो बफर है ये एक दूसरे के ऊपर आ जाता है, ठीक है, एक इंटरलॉकिंग हो जाता है। जब इंटरलॉकिंग हो जाएगा तो आपका जो है ये इस, इसके ऊपर में ये आ जाएगा और एक्सीडेंट के चांसेस मेरे मेरा बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये मेरा जो है कुछ लिमिटेशन है। अब देखिए यहाँ पे पहला लिमिटेशन हम लिखे हैं, जो आपका हॉलिंग कैपेसिटी होता है वो इसका कम होता है Screw coupling का, ठीक है। और आपको जो है इसको मैन पावर ज़्यादा चाहिए, अगर हमको अनकपल करना है या फिर कपल करना है तो इसमें टाइम भी आपको ज़्यादा चाहिए, अनकपल और कपल दोनों में, ठीक है। और इसका जो है कंपेरेटिवली लेस जो है स्पीड कम होता है in comparison to L H B coach. जो मेरा एल एच बी कोच है उसके कंपैरिजन में इसका जो आई सी एफ कोच का जो स्पीड है वो कम होता है, ठीक है। तो ये इसका एक लिमिटेशन हो गया। और एक और जो आपको जो हम अभी जस्ट बताई जो इंटरलॉकिंग वाला फैसिलिटी है, ये आपका जो है साइड बफर के कारण ये इंटरलॉकिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो इंटरलॉकिंग के जब चांसेस बढ़ जाएंगे तो एक्सीडेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं इसमें।
और जो सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट मेरा जो है इसका डिसएडवांटेज आप बोल सकते हैं, वो क्या है, इसमें कोई भी एंटी क्लाइंबिंग फीचर नहीं दिया गया है, ठीक है। अगर कोई भी कभी एक्सीडेंट होता है तो एंटी क्लाइंबिंग फीचर नहीं रहने के कारण क्या होता है ना, एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाता है। जैसे आप देखिए यहाँ पे, ठीक है, आप इसमें देख सकते हैं, ये मेरा एल एच बी कोच है, इसमें एक्सीडेंट हुआ तो ये क्या हुआ, एक दूसरे अलग अलग हो गया, तो इसमें जो है आपका इंजरी के चांसेस कम रहता है। एक्सीडेंट में जो है कम, इसमें लाइफ जो है इंजरी कम होता है और ज़्यादा लाइफ इसमें सेव होता है और आपका जो है प्रॉपर्टी भी बचा हुआ रहता है। वही अगर हम बात करेंगे एस सी एफ कोच की, जिसमें Screw coupling रहता है, अगर ये एक्सीडेंट हुआ, ठीक है, तो अगर एक्सीडेंट हो जाने से किसी भी कारण से अगर एक्सीडेंट हो गया तो इसका क्या है ना कि एक के ऊपर एक दूसरा जो है कोच आपका चढ़ जाएगा, ठीक है, और ऐसे कंडीशन में जो है बहुत ज़्यादा आदमी का जान जा सकता है और उसके बाद आपका जो है रेलवे प्रॉपर्टी का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है इसमें, ठीक है। तो ये जो है बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट डिसएडवांटेज इसका बोल सकते हैं, Screw coupling का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज आप बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये हम लोग देखें Screw coupling. अब हम बात करते हैं CBC के बारे में, ठीक है। तो जो CBC रहता है उसका फुल फॉर्म होता है सेंटर बफल कपलर, ठीक है, CBC. अब ये कहाँ कहाँ यूज होता है, ये आपका अगर हम बात करते हैं, पहले हम देखिए यहाँ पे हम ना कोच में बात कर रहे हैं, फिर वागन में भी यूज होता है, ठीक है। तो ये जो आपका जो है जितना वागन होगा उसमें तो यूज होता ही होता है, और उसके अलावे कोच में यूज होता है। किस किस कोच में यूज होता है, एल एच बी में। एल एच बी का फुल फॉर्म क्या होता है, लिंक हॉफमैन बोस, ठीक है। ये आपका जर्मन कंपनी है, इसको याद रखेंगे। एल एच बी का फुल फॉर्म क्या होता है, लिंक हॉफमैन बोस। और कहाँ यूज होता है, L H B hybrid coach में भी यूज होता है। तो अब देखते हैं हम लोग कि ये एल एच बी कोच, जो प्योर एल एच बी कोच है उसमें और hybrid L H B coach में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो आप तो आई सी एफ कोच को देखे ही हो, जो ब्लू, जितना भी ब्लू आपका जो है कोच है वो आपका आई सी एफ कोच हो गया, और जितना आपका रेड हो गया या फिर राजधानी एक्सप्रेस, ये सब जो जितना हो गया ना वो सब में क्या रहता है, एल एच बी कोच रहता है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर हम प्योर एल एच बी कोच की बात करेंगे तो इसका जो ऊपर वाला सेल रहता है ये तो एल एच बी रहता है, ठीक है, एल एच बी टाइप का सेल रहता है, इसका लंबाई भी ज़्यादा रहता है। अगर ये एल एच बी कोच है ना तो आई सी एफ की तुलना में इसका लंबाई ज़्यादा रहेगा, अगर लंबाई ज़्यादा रहेगा तो इसमें ज़्यादा पैसेंजर आएगा, है ना, ज़्यादा पैसेंजर आएगा तो रेवेन्यू ज़्यादा होगा, ये एक एडवांटेज हो गया। उसके बाद इसमें जो है फेयत बॉगी लगा हुआ रहता है, ठीक है, ये आपका हो गया प्योर एल एच बी कोच, ठीक है। और इसमें जो है क्या रहता है लगा हुआ, CBC से हम लोग दो कोच को कनेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका जो है नेक्स्ट है आपका hybrid L H B coach. Hybrid L H B coach में क्या होता है, हाइब्रिड एल एच बी कोच में क्या होता है, जो आपका सेल रहता है, जो ऊपर वाला पार्ट रहता है, बॉडी वाला पार्ट, वो क्या रहता है आपका एल एच बी टाइप का रहता है, और जो नीचे बॉगी रहता है वो आपका मॉडिफाइड आई सी एफ बॉगी रहता है, ठीक है। मॉडिफाइड आई सी एफ हम बॉगी इसलिए बोल रहे हैं कि इसमें जो एक आई सी एफ बॉगी जो हम लोग आई सी एफ कोच में देखते हैं वो प्योर आई सी एफ बॉगी नहीं रहता है, उसको हम लोग मॉडिफाई करके डालते हैं। उसका जो आपका सेकेंडरी सस्पेंशन रहता है वो आपका एयर सस्पेंशन होता है। यहाँ पे आप देखिए ये मेरा कोच है, ये आपका हो गया L H B coach, pure L H B coach, ठीक है, जिसमें आपका फियत बोगी लगा हुआ रहता है। फियत बोगी आप देखिए यहाँ पे फियत बोगी हम दिखा रहे हैं, ये आपका हो गया फियत बोगी, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं फियत बोगी। और ऊपर वाला पार्ट हो गया, ऊपर वाला पार्ट हो गया एल एच बी सेल, ठीक है, ये हो गया मेरा एल एच बी सेल हो गया, है ना, ये हो गया एल एच बी सेल और ये हो गया फियत बोगी, ठीक है, ये हो गया फियत बोगी। तो इसमें क्या होता है, यहाँ पर आप देखिए ये आपका हो गया प्राइमरी सस्पेंशन, यहाँ पे जो है स्प्रिंग जो है आपका प्राइमरी सस्पेंशन हो गया, ये सेकेंडरी सस्पेंशन हो गया, ठीक है, सेकेंडरी सस्पेंशन हो गया। अब तो हाइब्रिड कोच में क्या होता है, इस सेकेंडरी सस्पेंशन के बदले आप यहाँ पे देख लीजिए, ये एल एच बी, हम एस सी एफ को, एस सी एफ का बोगी दिखाइए, ये प्योर एस सी एफ बोगी है, ठीक है, ये प्योर आपका जो देखे होंगे ये वाला जो हो गया आपका एस सी एफ कोच हो गया, ठीक है, एस सी एफ कोच हो गया। और ये आपका जो बोगी हो गया एस सी एफ बोगी हो गया। तो ये प्योर जो आपका इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है उसमें आपका ये लगा हुआ रहता है, ठीक है, नीचे में आपका एस सी एफ बोगी लगा हुआ रहेगा और ये एस सी एफ कोच में यूज होता है, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग अभी देखें ये जो है आपका ये अपना, ये आपका क्या हो गया, ये हो गया फेयत बोगी हो गया, ठीक है, और ऊपर में एल एच बी सेल हो गया, ठीक। और इसमें आपका हो गया आपका जो है सेल भी एस सी एफ होता है, ये सेल भी एस सी एफ होगा और आपका बोगी भी एस सी एफ होगा। तो ये प्योर एस सी एफ बोगी हम लोग इसको बोलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये वाला जो है मेरा, ये आपका हाइब्रिड कोच में लगा हुआ रहता है। इसमें क्या होता है ना, ऊपर वाला जो पार्ट है, ऊपर वाला पार्ट आपका ये हो गया एल एच बी का, और नीचे वाला जो पार्ट है, नीचे वाला पार्ट होता है आपका जो है ये आपका मॉडिफाइड एस सी एफ होता है, ठीक है, प्योर एस सी एफ नहीं होता है। प्योर एस सी एफ में क्या होता है, यहाँ पे देखिए ये जो प्योर एस सी एफ है मेरा, प्योर एस सी एफ कोच, इसमें ये वाला आपका प्राइमरी सस्पेंशन हो गया, ये वाला प्राइमरी सस्पेंशन हो गया, और यहाँ पे होता है सेकेंडरी सस्पेंशन जहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ रहता है, ठीक है। लेकिन इसमें हाइब्रिड कोच में क्या होता है कि सेकेंडरी सस्पेंशन में आपका एयर सस्पेंशन का हम लोग एयर बैग का यूज करते हैं, एयर सस्पेंशन यूज करते हैं, और यहाँ पे प्राइमरी सस्पेंशन में स्प्रिंग ही लगा रहता है। लेकिन सेकेंडरी सस्पेंशन में क्या होगा, इसको हमको मॉडिफाइड करके जो आपका एयर सस्पेंशन यूज करते हैं और यो डैम्पर भी यूज हम लोग करते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो हाइब्रिड कोच है, जितने भी आपके जो दुरंतो एक्सप्रेस हो गया उसमें आपका हाइब्रिड कोच लगा हुआ रहता है, ठीक है। आप देखेंगे कभी तो इसका जो है यहाँ पे आपका, यहाँ पे आपको दिखाई देगा ये एयर सस्पेंशन यूज होता है। तो इसमें क्या होता है, देखिए यहाँ पे ये मेरा है आपका फियत बोगी है ना, फियत बोगी में क्या होता है, प्राइमरी सस्पेंशन है ना, प्राइमरी सस्पेंशन स्प्रिंग और सेकेंडरी सस्पेंशन से भी में भी स्प्रिंग लगा हुआ है, ठीक है। तो इसका क्या होता है, राइडिंग इंडेक्स जो होता है थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है, और इसका जो आपका राइडिंग क्वालिटी ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। इसमें अगर आप चलेंगे तो आप अगर दुरंतों में आप चलते हैं तो इसमें आपको जो है जर्क कम लगेगा, ठीक है। जब ट्रेन चलेगी तो आपको जो है जो झटका इसमें कम लगेगा, ठीक है। तो ये हो गया मेरा हाइब्रिड कोच, जिसमें ऊपर वाला जो पार्ट है ये मेरा ऊपर वाला पार्ट क्या रहेगा, एल एच बी का पार्ट रहेगा, और नीचे वाला पार्ट जो है मॉडिफाइड आई सी एफ रहेगा, ठीक है, मॉडिफाइड आई सी एफ। ये मेरा क्या हो गया, हाइब्रिड कोच हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं जो तीसरा टाइप का मेरा कपलर है वो होता है Schaku coupler, ठीक है। एक्चुअली में देखिए ये जो इसका जो पूरा फुल नाम है वो है स्केरफेनबर्ग कपलर, ठीक है। स्केरफेनबर्ग कपलर ये एक्चुअली में जर्मन के, के साइंटिस्ट थे स्पेन। अब इसको अगर हम जर्मन भाषा में अगर बोलेंगे स्पेन स्पेनफेरबर्ग जो है ये जो है ये स्केनफेर फेनबर्ग ये आपका जर्मन साइंटिस्ट है, ठीक है। और जर्मनी लैंग्वेज में इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जर्मनी लैंग्वेज में अगर हम बात करेंगे तो क्या बोलते हैं, स्केरफेनबर्ग कुपलुंग, ठीक है। तो यहाँ से क्या होता है, यहाँ से आप ले लीजिए S S C H A, यहाँ से ले लीजिए एस सी एच ए और यहाँ से आप ले लीजिए के यू, ठीक है। और दोनों को मिला दीजिएगा तो दोनों को मिलाइएगा तो क्या हो जाएगा, आपका एक नया वर्ड बनेगा, वो मेरा क्या हो जाएगा, सैकू हो जाएगा, ठीक है। तो ये सैकू कपलर होता है, ठीक है। तो ये एक जर्मन साइन जर्मन वर्ड है, इसको उतना ध्यान नहीं रखना, बस आप शॉर्ट में याद रखिए कि सैकू कपलर है ये, ठीक है। ये कहाँ यूज होता है, यहाँ देखिए Schaku coupler यूज हुआ है, ये Schaku coupler यूज हुआ है, ठीक है। Schaku coupler जनरली आपका जो है मेमो कोच और जो डेमो कोच होता है, जितना भी आपका मेमो कोच हो गया, ठीक है, ये मेमो कोच हो गया और ये आपका डेमो कोच हो गया, ये इलेक्ट्रिक वाला हो गया है ना, इलेक्ट्रिक से चलेगा और ये आपका डीजल से चलेगा। तो दोनों में जो coupling यूज होता है, जब दोनों कोच के जो बीच में coupling रहता है, चार चार यूनिट का एक आपका जो है ये एक यूनिट बनता है चार चार कोच का, तो वो जो बीच वाला जो कपलर रहता है वो किससे कनेक्टेड होता है, ये आपका Schaku coupler से कनेक्टेड रहता है, ठीक है। तो ये मेरा मेरा हो गया Schaku coupler, है ना। ये मेरा तीसरा टाइप का कपलर हम लोग देख लिए, जो कि आपका मेमो और डेमो में यूज होता है। चौथा टाइप का कपलर होता है Dennler coupler, ठीक है। ये आपका जो होता है फोर्थ टाइप का कपलर होता है Dellner coupler. Dellner coupler जो है आपका, आप जनरली ये इंडिया में आपका यूज होता नहीं है, ठीक है। जब हाई जो हाँ जहाँ पे हाई स्पीड ट्रेन सब चलती है वहाँ पे एक यूज होता है, ठीक है। तो इसको उतना हमको ध्यान नहीं देना इस पर, ठीक है। नेक्स्ट जो पांचवा इंपॉर्टेंट टाइप का कपलर है जो कि हमारे वागन में यूज होता है, ये आपका होता है Slackless drawbar, जो कि बी एल सी वागन में यूज होता है, ठीक है। तो बी एल सी वागन में जो है, बी एल सी वागन में आपका जो है Slackless drawbar यूज होता है और इसमें आपका CBC भी यूज होता है बी एल सी वागन में। लेकिन जो B L C B type wagon है, बी एल सी वागन पे हम कभी और लेक्चर बनाएंगे, ठीक है। तो जो बी एल सी वागन है उसमें जो B type B L C B है उसमें आपका स्लेक Slackless drawbar लगा हुआ रहता है, जबकि बी एल सी ए वागन में आपका CBC लगा हुआ रहता है, ठीक है। तो ये हो गया Slackless drawbar. अब यहाँ पे देखिए जो बी एल सी वागन है ये कंटेनर टाइप वागन इसको बोलते हैं, ठीक है। नीचे में पूरा आपका ये रहेगा, ये कंटेनर टाइप वागन हो गया। ये क्या होता है, नीचे में आपका जो है जो बी एल सी ए वागन है उसमें CBC रहेगा और बी एल सी बी वागन में आपका Slackless drawbar लगा हुआ रहेगा, ठीक। तो ये हमें मेरा पांच टाइप का हम लोग कपलर देख लिए। अब हम लोग CBC के बारे में थोड़ा डिटेल से देख लेते हैं कि क्या क्या इसका जो है CBC में क्या क्या इसके कंपोनेंट होते हैं और उसका क्या क्या एडवांटेज है, ठीक है।
तो CBC वाला जो जो इसका जो फुल फॉर्म आपको तो पता ही है, हम बता दिए CBC का हो गया full form centre buffer coupler. अब इसमें जो जनरली जो होता है आपका दो टाइप, इसको दो टाइप में इसको बांट सकते हैं। एक होता है आपका ट्रांजिशन टाइप कपलर, ठीक है। ट्रांजिशन टाइप कपलर कहाँ पे यूज होता है, ट्रांजिशन टाइप टाइप कपलर में CBC में क्या क्या लगा हुआ रहता है उसको हम लोग देख लेते हैं। ये जो यूज होता है ये आपका जनरली इंजन में यूज होगा और बॉबी एंड वागन में यूज होता है, ठीक है। इसको हम लोग देखेंगे तो इंजन में अब देखिए इंजन में क्यों होता है ट्रांजिशन टाइप कपलर, होता क्या है एक्चुअली में इसको देख लीजिए। तो ट्रांजिशन टाइप CBC कपलर में क्या रहता है, यहाँ पे आपका CBC भी लगा हुआ रहेगा और उसके साथ साथ आपका Screw coupler भी लगा हुआ रहेगा, ठीक है। अगर दोनों लगा हुआ है साथ में, CBC भी और Screw coupler भी, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रांजिशन टाइप कपलर बोलेंगे, ठीक है। ट्रांजिशन टाइप कपलर जनरली आपका इंजन में लगा रहता है। इंजन में ट्रांजिशन टाइप इसलिए लगा रहता है क्योंकि इंजन का जो है मल्टीपल पर्पस के लिए यूज, यूज कर सकते हैं हम लोग। वैसे भी वैसे भी हम लोग आ, वैसे आ, वा, वागन में भी यूज कर सकते हैं जिसमें कि आपका CBC हो, और वैसे कोच में भी यूज कर, अगर हमको इंजन का यूज यूज पड़ गया हमको कोच के लिए तो हम लोग क्या करेंगे जो है इसमें इसका भी यूज करेंगे, ठीक है। आपका Screw coupler का भी यूज करेंगे। तो जिस जहाँ पे जिसका रिक्वायरमेंट होगा उससे हम लोग इसको कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका ट्रांजिशन टाइप कपलर, ठीक है। और बॉबी वागन में भी यूज होता है, ठीक है। तो ये चीज़ दो चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तो आपका ये हो गया आपका CBC कपलर जिसमें आप ट्रांजिशन टाइप हम लोग देख लिए, है ना। और एक होता है आपका नॉन ट्रांजिशन टाइप कपलर। तो हम लोग अभी देखे आपका जो है ट्रांजिशन टाइप कपलर जिसमें कि CBC भी और आपका Screw coupler भी दोनों लगा हुआ रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका जो है ट्रांजिशन टाइप कपलर। एक होता है आपका non transition type coupler. Non transition type coupler में क्या होता है आपका जो है आपका सिर्फ CBC लगा हुआ रहेगा, ठीक है। इसमें आपका जो है Screw coupling नहीं यूज होता, जो कि आपका जितने जनरली जो है बॉक्स एंड वागन, बियोवेरन वागन जो भी है, इसमें सिर्फ आपका नॉन ट्रांजिशन टाइप कपलर लगा हुआ रहता है, ठीक है। और जो कोच हो गया एल एच बी कोच सब, ठीक है, जो मिडल वाला है, तो ये आपका नॉन ट्रांजिशन टाइप कपलर हो गया, ठीक है। उसमें आपका जो है जो CBC जो मेरा यूज होता है, अब जो वागन में आपका जो जनरली यूज होता है वो क्या होता है, उसको हम लोग बोलते हैं ए ए आर ई या एफ टाइप कपलर, ठीक है, जो आपका जो है जनरली वागन में यूज होता है। आप ध्यान रखेंगे ये जो है वागन में यूज होगा ई टाइप कपलर। और ए ए आर का आप ध्यान रखेंगे, ए आर का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है association of American rail road, ठीक है, इसको याद रखेंगे। जो ए ए आर का फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है, association of American rail road, ठीक है। ये तो ये हो गया आपका A A R E type coupler. और उसके बाद होता है आपका A A R H type tight lock coupler, ठीक है, A A R H type tight lock coupler हम लोग इसको बोलते हैं, जो कि आपका एल एच बी और हाइब्रिड कोच में यूज होगा, ठीक है। तो ये आपका जो है आपका इसमें इसका पार्ट देखिए, इसको बोलते हैं हम लोग ड्राफ्ट गियर बोलेंगे। ये आपका हो गया एच टाइप टाइट लॉक आपका कपलर हेड हो गया, ठीक है। और यहीं पे आपका नकल हो गया, ये ऑपरेटिंग हैंडल हो गया, है ना, ये सपोर्टिंग डिवाइस हो गया। तो ये आपका जो है ए आर एच टाइप जो कि आपका एल एच बी और हाइब्रिड कोच में यूज होगा, जबकि आपका जो ई टाइप कपलर है वो कहाँ यूज होगा, वागन में यूज होगा, ठीक है। तो ये आपका जो है दो दो टाइप का CBC हो गया, जो आपका कोच में अलग होता है और वागन में अलग होता है यूज, ठीक है।
अब हम लोग देखते हैं CBC पार्ट्स, CBC के CBC असेंबली का जो पार्ट्स है उसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे जो पहला पार्ट हो गया मेरा कपलर बॉडी हो गया, ठीक है। इसको हम लोग देखेंगे जब फील्ड में जाएंगे ना तो कपलर बॉडी दिखा देंगे, ठीक है। कपलर बॉडी वहाँ पे पता चल जाएगा, कपलर बॉडी हो गया। उसके बाद आपका होता है सेकेंड पार्ट होता है नकल, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आपका नकल है, ठीक है, जिससे कनेक्टेड रहता है। अब इसके बीच में एक रहता है नकल, यहाँ पे जो बीच में होल आपको दिख रहा है, ये बीच में होल जो दिख रहा है, ये बीच में होल है, इस होल में एक रहता है नकल पिन लगता है, ठीक है। यहाँ पे जो है नकल पिन लगेगा, ठीक है, नकल पिवोट पिन बोलते हैं। तो ये नकल हो गया, ठीक है। और जो तीसरा पार्ट है मेरा वो नकल पिन वाला हो गया, है ना, इसको शॉर्ट में नकल पिन बोलते हैं, knuckle pivot pin with washer बोलते हैं, है ना। चौथा होता है लॉक, ये आपका लॉक हो गया, ठीक, लॉक हो गया, ये मेरा पार्ट हो गया। पांचवा होता है नकल थ्रोवर, और इसको हम लोग एक्चुअली में ये अलग अलग पार्ट है, अलग अलग पार्ट को हम लोग यहाँ पे एक ही नाम दे दिए हैं, लॉक लिफ्टर का नाम दे दिए हैं, ये अलग अलग पार्ट है, ठीक है। आपका लॉक हो गया, फिर आपका जो है ये टॉगल हो गया, ठीक है, ये यहाँ पे देख लीजिए ये टॉगल हो गया, ठीक है, ये आपका हुक हो गया, ये कनेक्टर हो गया। तो पूरा असेंबली को हम लोग जो है लॉक लिफ्टर बोलते हैं विद टॉगल, ठीक है। तो अब नेक्स्ट पार्ट जो है आपका योक पिन, ठीक है, और योक पिन में भी हम दिखाएंगे। और आठवां आपका जो है पार्ट इसका CBC का पार्ट है वो मेरा है योक, ठीक है। तो CBC का जो पार्ट है मेरा योक हो गया, आठवां पार्ट, ये देखिए ये योक है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है आपका CBC का, यहाँ पे हम सारे का पिक्चर नहीं दिखा रहे हैं, जब फील्ड में जाएंगे तो आपको दिखा देंगे कि कौन कौन किस चीज़ को क्या बोलते हैं। यहाँ पे देखिए ये नेक्स्ट होता है आपका जो पार्ट्स होता है वो योक पिन सपोर्ट होता है, फिर स्ट्राइकर कास्टिंग होता है, स्ट्राइकर कास्टिंग वियर प्लेट होता है, सैंक वियर प्लेट होता है, योक सपोर्ट प्लेट होता है, ड्राफ्ट गियर अरेंजमेंट होता है with front follower, uncoupling arrangement, ठीक है। अनकपलिंग अरेंजमेंट में क्या होता है आपका जो ऑपरेटिंग हैंडल हो गया वो हो गया, ठीक है। फिर बैक स्टॉपर होता है। उसके बाद जो ट्रांजिशन टाइप कपलर है उसमें आपका क्लेविस हो गया, क्लेविस पिन हो गया, Screw coupling हो गया, ये सिर्फ ट्रांजिशन टाइप कपलर में लगा रहता है, ठीक है। तो ये सारे जो है हम अभी CBC के पार्ट्स देखें क्या क्या इसके पार्ट्स हैं। अब देखिए इसका एडवांटेज क्या है, ठीक है। CBC का कुछ एडवांटेज है। तो CBC का जो बहुत बड़ा जो मेन एडवांटेज है आपका वो तो एक तो हम लोग देखेंगे जो एंटी क्लाइंबिंग फीचर है उसको तो देखेंगे ही देखेंगे, उसके अलावे भी आप देखिए यहाँ पे इसका जो हॉलिंग कैपेसिटी है वो ज़्यादा है, ठीक है। हॉलिंग कैपेसिटी ज़्यादा रहने से इसमें आप ज़्यादा वागन लगा सकते हैं, जैसे साठ वागन, हम लोग वागन में इतना साठ साठ वागन हम लोग कनेक्ट कर देते कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे CBC लगा हुआ है और उसका हॉलिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा कोच उसमें आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से अगर आपका Screw coupling है तो उसमें आप ज़्यादा कोच यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, जबकि CBC coupling में आप ज़्यादा कोच भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसका हॉलिंग कैपेसिटी जो है बहुत ज़्यादा होता है, ठीक। उसके बाद जो जिसमें जिस भी रेक में आपका CBC लगा हुआ है उसका स्पीड जो है जनरली आपका ज़्यादा होता है in comparison to screw coupling, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या होता है, देखिए जो आपका कोच है, जो आईसीएफ कोच है, उसमें जो बफर रहता है, जो बफिंग गियर रहता है, वो आपका सेपरेट साइड में रहता है, ठीक है। लेकिन CBC में क्या होता है, आपका जो है इसी में बफर का भी काम करता है ये, ठीक है। आपका coupling का तो काम करेगा ही करेगा, इसके साथ साथ आपका बफर का भी काम करेगा। तो इसमें क्या है कि आपका जो है कोई भी इंटरलॉकिंग, जो बफर इंटरलॉकिंग का जो डिसएडवांटेज था मेरे आईसीएफ कोच में, वो आपका जो है इसमें नहीं रहेगा, ठीक है। तो इंटरलॉकिंग का जो बफर इंटरलॉकिंग का प्रोविज़न है वो हमारा एलिमिनेट हो गया यहाँ पे, है ना। तो ये एक एडवांटेज हो गया। उसके बाद आप इसको ईजिली अनकपल कपल कर सकते हैं, ठीक है। इसमें ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करना, बस ऑपरेटिंग हैंडल उठाइए और जैसे ही आपका लोको से इसको खींचिएगा अनकपल हो जाएगा, ठीक। कपल करना भी आसान है। उसके बाद आपको इसमें स्टाफ भी कम चाहिए, टाइम भी कम चाहिए, ठीक है। अनकपल करने के लिए बहुत ही कम स्टाफ है, बस सिंपल एक स्टाफ ऑपरेटिंग हैंडल उठाएगा, अनकपल हो जाएगा गाड़ी, ठीक है। तो ये हो गया मेरा, स्टाफ कम लगेगा, इसमें टाइम कम लगेगा। और उसके बाद जो है आपका जैसे डिरेलमेंट के टाइम में जो है चांसेस जो है इसके अनकपलिंग के कम, बहुत कम हो जाते हैं, ठीक है। और जो सबसे में मोस्ट इम्पोर्टेंट इसका एडवांटेज है वो है आपका इसका एंटी क्लाइंबिंग फीचर, ठीक है, जो एलएचबी और हाइब्रिड कोच में दिया जाता है एंटी एंटी क्लाइंबिंग फीचर, ठीक है। इसमें क्या होता है, जब एक्सीडेंट होता है ना तो आपका ट्रैक से जो है ये नीचे गिर जाएगा, ठीक है, ट्रैक से गिर जाएगा, लेकिन ये एक दूसरे के ऊपर चढ़ता नहीं है, ठीक है। जब एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ेगा तो इसमें जो है कम चांसेस रहते हैं एक्सीडेंट के। जो आपका जो है जो एक्सीडेंट होता है तो आपका जो है इंजरी के चांसेस इसमें कम होते हैं और रेल को डैमेज भी इसमें कम होता है, ठीक है। तो रेल प्रॉपर्टी कम हो गया, इसमें डैमेज कम हो गया। अब देखिए यहाँ पे एलएचबी कोच है ये, ठीक है, एलएचबी कोच एक्सीडेंट हुआ, ये यहाँ पे जस्ट ट्रैक से नीचे गिर गया, ठीक है, ट्रैक से नीचे गिर गया। तो इसमें क्या है आपका चांसेस कम, कम होते हैं इंजरी के, ठीक है, कम आदमी इसमें कैजुअलिटी कम हो गया। वहीं पर अगर हम बात करेंगे आईसीएफ कोच की, तो अगर इसमें जिसमें आपका Screw coupling लगा हुआ है, ये इसमें अगर आपका Screw coupling में क्या होता है, आपका एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसमें जो है आपका बहुत ज़्यादा डैमेज होता है, बहुत ज़्यादा जो है जान जा सकता है इसमें, ठीक है। तो ये इसका बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है आईसीएफ कोच का कि एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाता है, जबकि आपका जो है एलएचबी कोच है उसमें क्या होता है, ये एंटी क्लाइंबिंग फीचर दिया हुआ रहता है CBC के कारण, जो कि एक दूसरे को के ऊपर चढ़ने नहीं दिया जाता है इसमें, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा आपका डिसएडवांटेज आईसीएफ कोच का बोल सकते हैं और एलएचबी कोच का एडवांटेज आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग देखें CBC के बारे में और CBC के इसका पार्ट्स के बारे में एडवांटेज डिसएडवांटेज हम लोग देख लिए, हाइब्रिड कोच भी देखे, ठीक है। अब इसी चीज़ को हम लोग जो है फील्ड में भी देखेंगे। तो thank you for watching, have a nice day, bye bye, take care. अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you, have a nice day.